Good evening students, welcome करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है जो कि जॉब से संबंधित है। Bharat Dynamics Ltd, आपने नाम सुना होगा, भारत सरकार का एक उद्यम है, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। उसमें जो हमारे डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए जो टेक्नीशियन की या फिर आप कहिए कि जो अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी हैं वो निकली हैं। तो इसमें तत्काल आप लोगों को अप्लाई कर देना है। अभी आप, आप देख पा रहे हैं विज्ञापन आपके सामने स्क्रीन पर। तो ये Bharat Dynamics Ltd की तरफ से ये जारी हुआ है और इसमें समय बहुत कम बचा है, तो आप लोगों को तुरंत अप्लाई करना चाहिए। इसके पहले मैंने वीडियो बना करके आपको बताया था कि इसके लिए जो भी आप अप्रेंटिसशिप स्कीम के अंतर्गत अप्लाई करते हैं उसमें एम एच आर डी का जो N A T S nets portal है उस पर आपका पंजीकरण जरूर होना चाहिए। और मैंने उसका पूरा प्रोसीजर भी आपको बताया था पिछले वीडियोस में, कुछ और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने उसको किया भी है और उनको जो समस्याएं आ रही थी वो भी मैंने बताया है। तो इसमें आप देख लेते हैं जल्दी जल्दी कि क्या क्या इसमें मांगा है। सबसे पहले तो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन माध्यम से आपको करना है। ग्रेजुएट के लिए भी है, यानी कि बीटेक वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए अलग है वैकेंसी, उनके लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप है और आप लोगों के लिए डिप्लोमा होल्डर्स के लिए अलग है। तो ये दोनों के लिए वैकेंसी है। यदि कोई बीई बीटेक किए है तो वो अलग अप्लाई कर सकता है, डिप्लोमा होल्डर्स वाले अलग कर सकते हैं। तो इसमें तीन साल के पास आउट स्टूडेंट्स को मौका दिया जा रहा है, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस और दो हज़ार उन्नीस। तो इसका हम जल्दी से टेबल देख लेते हैं, इसका किस किन शाखाओं के छात्र छात्राएं एलिजिबल हैं। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं ये आपकी शाखाएं हैं। पहला मैकेनिकल इंजीनियरिंग के छात्र स्नातक ग्रेजुएट ये यानी बीटेक वालों के लिए अट्ठाईस वैकेंसी हैं। तकनीशियन ये डिप्लोमा वालों के लिए हैं, बारह हैं मैकेनिकल में। इसी तरह C S E oblique I T से यदि किसी स्टूडेंट ने किया है तो बीटेक वालों के लिए सात और डिप्लोमा के लिए या टेक्नीशियन के लिए तीन है। Electric electronics and communication engineering में स्नातक के लिए उन्नीस, टेक्नीशियन यानी डिप्लोमा होल्डर्स के लिए छः हैं। इसी तरह से ट्रिपल ई में आपका स्नातक के लिए एक है और तकनीशियन के लिए इसमें या डिप्लोमा होल्डर्स के लिए मौका नहीं है। CHEMICAL इंजीनियरिंग में जो छात्र छात्राएं हमारे स्नातक के लिए दो के वैकेंसी है, टेक्नीशियन के लिए चार के लिए वैकेंसी है। तो टोटल स्नातक के लिए संतावन पोस्ट है, टेक्नीशियन के लिए आपकी पच्चीस पोस्ट है। और यहाँ जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो स्टाइपेंड मिलता है वो टेक्नीशियन अप्रेंटिस जिनको कहते हैं, यानी जो डिप्लोमा होल्डर्स होते हैं वो जब अप्रेंटिसशिप के लिए जाते हैं तो न्यूनतम एट थाउजेंड रुपीज़ मिलता है। और जो हमारे ग्रेजुएट अप्रेंटिस जो बीटेक होल्डर्स होते हैं उनको नौ हज़ार प्रति माह मिलता है। तो ये मैं पहले भी वीडियो बना करके आपको बता चुका हूँ, तो इस मामले में तो आप जान ही गए होंगे। अब, अब सबसे बड़ी बात आती है कि आपको अप्लाई कैसे करना है। बाकी सारे जो नियम हैं, देखिए रिजर्वेशन का हो गया, आपका एज लिमिट हो गया, वो जो होता है जनरली वो आपका वही रहेगा, आपको इसमें अप्लाई कर देना है। न्यूनतम स्वास्थ्य मानक क्या होना चाहिए, प्रशिक्षण की अवधि वन ईयर होती है जनरली एक साल, लेकिन कुछ ज़्यादा भी हो सकती है कि कुछ जगह पे डेढ़ साल भी रख देते हैं या पंद्रह माह रख देते हैं, लेकिन इसमें वन ईयर है।
इसके अलावा आपका जो चयन पद्धति है उसको देख लेते हैं। तो पंजीकरण एवं आवेदन करने के लिए आपका ये पूरा प्रोसीजर देखिए दिया है। तो इसमें दो, इसमें आप तालिकाएं देख रहे हैं, एक तो ये दाहिने तरफ ये वाला और एक बाएं तरफ आपका ये वाला। तो इसमें आप दाहिने तरफ वो दिया है विद्यार्थी जिन्होंने राष्ट्रीय वेब पोर्टल पर पंजीकृत नहीं किया है उनके लिए, यानी M H R D N A T S का जो पोर्टल है उस पर पंजीकरण नहीं किया है। तो मैं वीडियो कई बार बता चुका हूं और कई महीनों से बता रहा हूं, तो मेरा ये ऐसा मानना है कि सबने M H R D NATS portal पर अपना पंजीकरण करा लिया होगा। तो हम बाएं तरफ वाले को देख लेते हैं। बाएं तरफ वाले में आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है, एप्लीकेशन अप्लाई करने की प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। आप लॉगिन पर जाइए नेट्स पोर्टल पर, वहां पर फिर जाने के बाद आप क्लिक एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेनू, यानी एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेनू पर आपको क्लिक करना है। फिर क्लिक करना है फाइंड एस्टेब्लिशमेंट। उसके बाद अपना रिज्यूमे आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद संगठन का नाम चुनना है, यानी ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर आप करना चाहते हैं, तो उसमें आ जाएगा आपका Bharat Dynamics Ltd. तो उसमें Bharat Dynamics Ltd जब आ जाएगा तो उसमें करना है अप्लाई फॉर BDL Bhanpur, Bhanpur के लिए वैकेंसी है। और फिर उसके बाद क्लिक अप्लाई अगेन, तो उस पर फिर क्लिक कर देना है, तो आपका क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा। तो सिंपल प्रोसीजर है। और जो बच्चे अभी तक नहीं किए हैं फिर उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि यदि आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं किसी भी बड़े से बड़े जो अप्रेंटिसशिप बोर्ड के अंतर्गत पंजीकृत है या आता है, तो आपको N M H R D NATS के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन कराना ही होगा। किसी वजह से यदि अभी तक आपने नहीं कराया है तो अप्लाई कर दीजिए। वैकेंसी लगातार आती रहती हैं, ये वैकेंसी निकल जाएंगी तो कोई बात नहीं, आपको आगे फिर मौका मिलेगा, लेकिन इन मौक़ों से आप मत चूकिए, आप इसको कर लीजिए। बाकी सारी देखिए नियम शर्तें लिखी हैं, कोई टी ए डी ए नहीं। मुख्य तारीखें बहुत इंपॉर्टेंट है, मुख्य तारीखें मैं बताने में आपको थोड़ा लेट हो गया। ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट ये 12 जनवरी से आपका चल रहा है लगातार। नेट्स पोर्टल में अप्लाई करने की लास्ट तारीख आपकी 25 जनवरी है, तो आज अभी आप अप्लाई कर सकते हैं, टाइम है। और ये Bharat Dynamics Ltd भानपुर में जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो 27 जनवरी है। और इसके अलावा जो आपका रिजल्ट है, रैंक वगैरह है, वो 3 फरवरी को हो सकता है ये जारी कर दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं, सर्टिफिकेट्स वगैरह, फ़ोटो जो आपका हमेशा आप अप्लाई करते हैं वही आपका रहेगा। कोई आपके मन में क्वेरी है, कुछ पूछताछ करना है, तो ये जो आपके दिए हैं ये आपके ईमेल, इनसे आप अपना मैसेज करके पूछ सकते हैं। मान लीजिए कई बार ब्रांच वाले कुछ छात्र पूछते हैं कि सर हम एलिजिबल हैं कि नहीं, उसी तरह की मिलती जुलती ब्रांच होती हैं, तो आप इनमें मैसेज करके student query board S R P dot com या इस दूसरे वाले या तीसरे में, इनमें आप ज़रूर तीनों में कर दीजिए और एक क्वेरी डाल दीजिए हिंदी या इंग्लिश में कि सर हमारे साथ ये प्रॉब्लम है, बताइए हम क्या करें, तो वहाँ से आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। ये सारी चीज़ें बाकी प्रोसेस वही सेम है जैसा होती है। तो इसमें अप्लाई आपको ज़रूर करना है। मैं नेट्स पोर्टल फिर से आपको खोल करके दिखा देता हूँ और उसमें लॉगिन कैसे करते हैं वो भी मैं बता देता हूँ, ताकि आप उसको आसानी से लॉगिन करके अप्लाई कर सकें। तो आइए देख लेते हैं।
तो बच्चों ये है आपका नेट्स पोर्टल, जिसका जो एड्रेस है वो आप यहाँ देख पा रहे हैं। मैं पहले भी आपको कई बार बता चुका हूँ, portal dot M H R D nets dot G O V dot in इसका एक्सटेंशन है। यहाँ पर देखिए ये लिखा है लॉगिन। पहली बार अगर इनरोलमेंट आपको करना है तो यहाँ पे जाएंगे, अगर आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड है, रजिस्टर्ड है, तो यहाँ लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये लॉगिन पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो आपका क्या होगा, पोर्टल का जो लॉगिन आईडी है आपका वो खुल जाएगा। ये देखिए अब यहाँ पर स्टूडेंट को अपना आपको ईमेल आईडी या लॉगिन सारा डिटेल पता है। ये देखिए लॉगिन के लिए तो यहाँ ईमेल, मोबाइल, यूज़र आईडी जो मिला है यहाँ एंटर कर दीजिए, अपना पासवर्ड यहाँ एंटर कर दीजिए, जो कैप्चा यहाँ दिख रहा है यहाँ एंटर कर दीजिए। उसके बाद नीचे देखिए आपका आता है लॉगिन का, इससे लॉगिन कर लीजिए। और लॉगिन करने के बाद अंदर जो बताया है एस्टेब्लिशमेंट फाइंड करके फिर Bharat Dynamics Ltd मिलेगा, फिर भानपुर के लिए अप्लाई करके क्लिक अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए, अपना रिज्यूमे या बायोडेटा आपका मांगेंगे या उसको अपलोड कर दीजिए और इस तरह से आपका अप्लाई हो जाएगा टाइम से। उसमें ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं है और कोई फीस भी नहीं है। तो इसको तुरंत अप्लाई आपको कर दीजिए, आप कर दीजिए बिना कोई देरी किए। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। इसी तरीके के उपयोगी जानकारी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। आप, आपको शुभकामनाओं सहित आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।